नमस्कार दोस्तों, welcome to one day exam classes. देखिए जल्दी आपका railway GRUP D के एग्जाम लगने वाला है, तो railway GRUP D के एग्जाम में साइंस के काफ़ी ढेर सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसलिए आज हम आपको तीस महत्वपूर्ण साइंस के क्वेश्चन कराए जा रहे हैं जो रेलवे के एग्जाम में बार बार पूछे गए। ये सारे क्वेश्चन आपके आने वाले एग्जाम के लिए very very most important question है। ये हमारा छठवां वीडियो है। इसके पहले हमने आपको इसी प्रकार के Science स्पेशल के पाँच वीडियोज कराए हुए हैं, जिसे आप लोग प्ले स्टोर जा करके वहाँ पर से देख लीजिएगा। अगर आप लोग railway GRUP D की मन से तैयारी कर रहे हैं तो इन तीस महत्वपूर्ण क्वेश्चन में से कम से कम आप लोग पच्चीस क्वेश्चन तक सही करने का प्रयास कीजिएगा। आज का पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस लवण में क्रिस्टलीय जल नहीं होता है? ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। खाने का सोडा, जिसे हम लोग बेकिंग सोडा कहते हैं, जिप्सम, नीला थोथा और धावन सोडा। एक बार आप लोग प्रयास कीजिए। देखिए इस प्रश्न को सही करने के लिए आपको जो चार ऑप्शन दिए गए उनके आपको रासायनिक फार्मूले याद होने चाहिए। जैसे कि यहाँ पर आपको जिप्सम दिया गया है, तो जिप्सम का फार्मूला क्या होता है? कैल्शियम सल्फेट, आगे जो पानी के अणु लगे होते हैं उसे कहते हैं क्रिस्टलीय जल। ठीक है, तो यहाँ पर इस फार्मूले में क्रिस्टलीय जल का प्रयोग हुआ है, तो ये गलत हो गया हमारा। नेक्स्ट देखिए धावन सोडा दिया गया, धावन सोडा का फार्मूला होता है सोडियम कार्बोनेट, और इसके आगे जो पानी के अणु लगे होते हैं वो टेन एच टू ओ होते हैं, तो ये भी हमारा ऑप्शन गलत हो गया। अब नेक्स्ट आपको दिया गया नीला थोथा। नीला थोथे का फार्मूला होता है C U S O four copper sulphate into five H two O. ठीक है, तो ये तीनों आपके ऑप्शन गलत हो गए क्योंकि इसमें जो है क्रिस्टलीय जल पाया जा रहा है। देखिए यहाँ पर दो हैं, यहाँ पर दस है, यहाँ पर पाँच हैं, लेकिन जो पहला ऑप्शन है खाने का सोडा वाला ऑप्शन, इसमें क्रिस्टलीय जल नहीं होता। इसका फार्मूला होता है सोडियम बाइकार्बोनेट। ठीक है, इसके आगे कोई भी पानी के अणु नहीं लगे होते हैं, इसलिए सही ऑप्शन कौन सा ऑप्शन होगा? पहला वाला ऑप्शन। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप लोग पहली बार चैनल पर आए हो तो नीचे आपको लाल रंग की सब्सक्राइब के बटन दिखेगी, उसे दबाकर लाल से काली कर दीजिएगा, ताकि आने वाली जो वीडियो है वो आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। दूसरा क्वेश्चन है, जिस पदार्थ को रासायनिक अपक्रिया द्वारा सरल पदार्थों में तोड़ा नहीं जा सकता है उसे किस रूप में जाना जाता है? शुद्ध पदार्थ, मिश्रण, यौगिक या फिर तत्व। इसका सही ऑप्शन होगा तत्व। देखिए शुद्ध पदार्थ, मिश्रण और यौगिक को आप तोड़ सकते हैं। जैसे कि कंपाउंड आपके पास है, मीथेन आपको दिया गया, तो मीथेन में आप कार्बन को अलग कर सकते हैं, हाइड्रोजन को अलग कर सकते हैं। जैसे कि आपके पास अमोनिया है तो अमोनिया में आप नाइट्रोजन को अलग कर सकते हैं, हाइड्रोजन को अलग कर सकते हैं। लेकिन जब नाइट्रोजन अलग हो गया तो अब नाइट्रोजन एक तत्व हो गया, और तत्व को आप किसी भी भाग में सरल पदार्थों में तोड़ नहीं सकते हैं, इसलिए सही ऑप्शन होगा हमारा डी वाला ऑप्शन। किसको नहीं तोड़ा जा सकता? तो तत्व को तोड़ा नहीं जा सकता, एलिमेंट को तोड़ा नहीं जा सकता है। तीसरा क्वेश्चन है, हमारी त्वचा के नीचे छोटी रक्त वाहिकाओं को क्या कहा जाता है? आप अपनी त्वचा को देखते होंगे तो त्वचा में अगर खरोच आ जाती है तो उसमें से खून बहने लगता है। तो त्वचा के नीचे क्या होता है? केशिकाएं होती हैं, तो केशिकाओं के नीचे क्या होता है, सिरा होती है, सिरा के नीचे धमनी होती है। तो इस प्रकार से त्वचा के नीचे की बात करेंगे तो केशिकाएं होती है जिसमें रक्त जो होता है प्रवाहित होता है। लेकिन अगर हम लोग अशुद्ध रक्त की बात करेंगे तो अशुद्ध रक्त जो है हमारी सिरा में प्रवाहित होता है। सिरा को आप देखते होंगे तो हल्की नीली कलर की आपको दिखाई पड़ती होगी, क्योंकि हमारी त्वचा का रंग जो होता है वो पीला होता है और खून का रंग या रक्त का रंग जो होता है वो लाल होता है। जब ये दोनों ऊपर से आपको दिखाई पड़ती है तो नीले कलर की दिखाई पड़ती है। सिरा के नीचे धमनी होती है। तो आपसे पूछ रहा है त्वचा के नीचे, तो सबसे पहले आप केशिका को सही करेंगे, कैपिलरीज को सही करेंगे, तो ए वाला ऑप्शन जो होगा वो इसका सही ऑप्शन होगा। चौथा क्वेश्चन है, यहाँ पर देखिए सबसे पहले इन चार ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है और यहाँ पर भरना है। उससे माप को संज्ञा पद्धति के अनुसार गोलाकार लेंस के लिए प्रयोग किया जाता है। जब आप लोग लेंस के सवाल लगाते होंगे तो वहाँ पर आप कहाँ से दूरी को मापते हैं, जैसे कि आपका इस प्रकार से लेंस हो गया तो आप दूरियों को नापने के लिए यहाँ पर से बीच से प्रयोग करते हैं। तो ये जो लेंस के बीचों बीच का केंद्र होता है इसे हम लोग कहते हैं ऑप्टिकल सेंटर कहते हैं, हिंदी में इसे कहते हैं प्रकाशिक केंद्र। तो यहीं से गोलाकार लेंस की संज्ञा पद्धति को हम लोग नापते हैं। देखिए तो इसका सही ऑप्शन कौन सा होगा, पहला वाला ऑप्शन जो होगा वो सही ऑप्शन होगा। अब ध्रुव की बात कर लेते हैं, जैसे कि आप मिरर में देखते होंगे इस प्रकार से मिरर हो गया और ये आपका मुख्य अक्ष हो गया और यहाँ पर होता है फोकस, ठीक है। तो मुख्य अक्ष जो होता है जहाँ पर भी यहाँ पर टच होता है इसे हम लोग पोल कहते हैं। तो पोल यहाँ पर होता है, जबकि जो लेंस का पूरा भाग होता है इस प्रकार से उसका बीचों बीच का भाग होता है प्रकाशिक केंद्र। तो ए वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा, यहीं से हम सारी दूरियों को मापते हैं। पांचवा क्वेश्चन है, उस तत्व का आपको नाम बताना है जिसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ छः है। चलिए इस प्रकार क्वेश्चन मैंने आपको ढेर सारे कराए हुए हैं। तो जब भी आपको इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दिया हो तो इन सबको आप लोग जोड़ लीजिए, दो आठ छः को जोड़ लीजिए, आठ दो दस छः सोलह। तो सोलह किसका परमाणु क्रमांक होता है, तो सोलह होता है सल्फर का। मैंने आपको बताया हुआ कम से कम आप लोग तीस से पैंतीस परमाणु क्रमांक को याद कर लीजिए और द्रव्यमान संख्या को याद कर लीजिए अगर आप प्रश्न को सही करना चाहते हैं। इसका सही ऑप्शन होगा दूसरा वाला ऑप्शन, सल्फर का सोलह होता है परमाणु क्रमांक। अगर हम लोग बेरिलियम की बात करेंगे इसका चार होता है, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा दो और दो, ठीक है। सल्फर का तो लिखा ही हुआ है। पोटेशियम का परमाणु क्रमांक होता है उन्नीस, इसका बनेगा दो आठ आठ और एक, इस प्रकार से बनेगा। फ्लोरीन का होता है नाइन होता है परमाणु क्रमांक, तो ये जाकर के बनेगा दो और सात, ठीक है। इस प्रकार से आप लोग को इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जो है शुरुआती कक्षाओं में आप लोग पढ़े होंगे तो वहां पर से आपको सिंपल तरीके से ये याद हो जाएंगे। तो अगर आपको इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दिया गया है तो आपको इनको जोड़ लेना है और जो भी परमाणु क्रमांक निकल के आए उसी को आपको सही कर देना है, ठीक है। तो इसका सही ऑप्शन सल्फर होगा। छठवां क्वेश्चन है अवतल दर्पण में, ठीक है, अवतल दर्पण में आपको सी पर वास्तविक और उल्टा प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए वस्तु को कहाँ पर रखा जाना चाहिए, ठीक है। तो कुछ बातें आपको याद करके चलनी होती है, जैसे दर्पण की बात करेंगे तो इस प्रकार से आपका अवतल दर्पण बन करके तैयार हो गया।
ये हमने मुख्य अक्ष को खींच लिया। आपसे कह रहा है सी पर हमें क्या करना है, सी पर वास्तविक और उल्टा प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए। देखिए यहाँ पर फोकस होता है और फोकस का जस्ट डबल होता है वक्रता त्रिज्या, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए सी हो गया। जब हम सी को किसी वस्तु को सी पर रखते हैं तो सी को अगर रखते हैं तो पहली किरण हमारी फोकस से जाती है, दूसरी इस प्रकार से जाती है। तो ये जो हमारी अगर हमने सी पर रखा तो सी पर ही बनेगा, वो नीचे की ओर बनेगा, उल्टा बनता है, वास्तविक बनता है। वास्तविक का मतलब ये हुआ कि लेंस के अगर इस साइड में बनेगा तो वास्तविक होगा, अगर लेंस के राइट हैंड साइड में बनेगा तो आभासी होगा। तो यहाँ पर देखिए उल्टा बन रहा है, सामान्य आकार का बनता है। जितनी आप रखेंगे वक्रता त्रिज्या पर सी पर रखेंगे उतना ही नीचे आपको उतने ही साइज का बनेगा, लेकिन उल्टा बनेगा, वास्तविक बनेगा। तो सही ऑप्शन कौन सा होगा, सी पर आपको प्राप्त करने के लिए आपको सी पर ही रखना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप फोकस पर रखते हैं तो अनंत पर बनेगा, अगर आप अनंत पर रखते हैं तो फोकस पर बनेगा। ये भी मैंने आपको याद कराया हुआ है। सातवां क्वेश्चन है, सामान्य द्रव्यमान संख्या लेकिन विभिन्न परमाणु क्रमांक वाले परमाणुओं को किस रूप में जाना जाता है। देखिए आइसोटोप और आइसोबार से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब आप लोग बताइए कि समान द्रव्यमान संख्या होगी तो आप क्या कहेंगे, और परमाणु क्रमांक उनके भिन्न भिन्न होने चाहिए, तो ये कहे जाएंगे आपके आइसोबार, ठीक है। इसके पहला वाला जो हमने आपको सेट कराया था उसमें आपसे समस्थानिक पूछा गया था, आइसोटोप पूछा गया था, लेकिन इसमें आपसे पूछा गया है क्या, आइसोबार पूछा गया है, समभारिक जिसे हम लोग कहते हैं हिंदी में। तो एक एग्जाम्पल है, इसे आप लोग याद कर लीजिए, जैसे कि आर्गन, ठीक है, आर्गन लिख लीजिए, पोटेशियम लिख लीजिए, कैल्शियम, इसको आप लोग देख लीजिए। आर्गन का परमाणु क्रमांक होता है अठारह, पोटेशियम का होता है उन्नीस, कैल्शियम का होता है बीस। लेकिन अगर हम लोग इसके द्रव्यमान संख्या की बात करेंगे तो इन तीनों के द्रव्यमान संख्या चालीस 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 होती है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं द्रव्यमान संख्या समान है लेकिन उनके परमाणु क्रमांक भिन्न भिन्न है, अठारह उन्नीस बीस। तो इस एग्जाम्पल को आप लोग समभारिक या फिर आइसोबार के रूप में प्रयोग कर सकते हैं। आठवां क्वेश्चन है, एक कोशिका से दूसरी कोशिका में पानी के अणु की गति किस पर निर्भर करती है। अगर एक कोशिका से दूसरे कोशिका में पानी के अणु जाते हैं तो हम इसे किस नाम से जानेंगे? सही ऑप्शन होगा परासारणी सांद्रण, इंग्लिश में कहते हैं ऑस्मोसिस, ठीक है। तो ऑस्मोसिस होता है। सही ऑप्शन कौन सा ऑप्शन होगा? बी वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। इसको आप याद, आपको याद करना पड़ेगा बी वाले ऑप्शन को। देखिए नौवां क्वेश्चन है, मेंडलीफ की आवर्ती नियम किस पर आधारित है? देखिए सबसे पहले अगर व्यवस्थित ढंग से आवर्त सारणी किसने बनाई थी तो मेंडलीफ ने बनाई थी। तो वो बनी थी आपके परमाणु द्रव्यमान के अनुसार में, जैसे कि द्रव्यमान संख्या होती उसके अनुसार से रखी गई थी। लेकिन अगर हम लोग आधुनिक आवर्त सारणी की बात करेंगे तो आधुनिक आवर्त सारणी मोजले के अनुसार परमाणु क्रमांक के आधार पर बनी है। तो ये दोनों प्रश्न आपको याद करके चलनी है। अगर आपसे मेंडलीफ की पूछेगा तो आप द्रव्यमान संख्या को सही करेंगे, परमाणु द्रव्यमान को सही करेंगे। लेकिन अगर आपको मोजले के अनुसार या फिर आधुनिक पूछता है तो आपको परमाणु क्रमांक सही करना है। ये दोनों गलतियां आपके एग्जाम में होती हैं, इसको आप लोग ध्यान में रख के चलिएगा।
दसवां क्वेश्चन है, यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको इन चार ऑप्शन में से चूज करना है किसके कांच टूटने और इमारतों को नुकसान पहुंचाने जैसी घटनाएं हो सकती हैं। यहाँ पर देखिए ऐसी कौन सी ध्वनि की किरण यहाँ पर आपको भरनी है जिससे कांच टूटने और इमारतों को नुकसान हो सकता है। लगभग दस किलो हर्ट्ज की संचारित ध्वनि, सबसोनिक ध्वनि, इंफ्रासाउंड या फिर सुपरसोनिक विमान द्वारा उत्पन्न आघात तरंगे। इसका सही ऑप्शन होगा लास्ट वाला ऑप्शन। देखिए जब सुपरसोनिक विमान ऊपर से निकलते हैं, जैसे कि आपके लड़ाकू विमान हो गए, तो ये ध्वनि की चाल से अधिक चाल से निकलते हैं और एक पीछे जो है शंकाकार मार्ग छोड़ते चले जाते हैं, जिससे कण जो होते हैं काफ़ी तेज़ी से कंपन करने लगते हैं। वो कण क्या करते हैं, शीशे जैसे होते हैं हमारे इमारतों के, वो टूट जाते हैं। देखिए सुपरसोनिक के ऊपर भी होते हैं, सुपरसोनिक के ऊपर हाइपर सुपर हाइपरसोनिक भी आपके विमान होते हैं, जिससे इमारतें जो होती हैं आपकी उनमें भी दरार पड़ जाती है, अगर हल्की बनी तो टूट भी जाएंगी। तो यहाँ पर सुपरसोनिक विमान द्वारा उत्पन्न आघात तरंगे जो होती हैं, क्योंकि इनकी जो मैक नंबर होता है वो एक से अधिक होता है, क्योंकि ध्वनि की चाल से ये काफ़ी तेज़ चाल से चलती है, इसलिए इसका सही ऑप्शन कौन सा होगा, डी वाला ऑप्शन। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, ध्वनि तरंग की आवृत्ति एस आई इकाई आपको यूनिट बतानी है। चलिए बताइए आवृत्ति को आप किस में मापते हैं, सेकेंड में, मीटर में, हर्ट्ज में या फिर लैम्डा में? सही ऑप्शन होगा हर्ट्ज में नापते हैं। ये तो मैंने आपको कई बार बताया है, इसे तो आपको याद करना ही पड़ेगा, इसे आप लोग याद कर लीजिएगा। बारह नंबर क्वेश्चन है, एक किलोवाट घंटा कितने के बराबर होता है? ये क्वेश्चन जो है रेलवे का काफ़ी फेवरेट क्वेश्चन है और बार बार आपके एग्जाम में पूछा गया है। या तो इसको पूछ लेगा एक किलोवाट घंटा को क्या कहते हैं, तो एक यूनिट होता है। जो घर की आपकी बिजली नापी जाती है तो किलोवाट घंटा में नापी जाती है, तो एक व्यवसायिक यूनिट है किलोवाट घंटा, ठीक है। और ये कितने के बराबर होता है, ये होता है three point six multiply ten to the power six. इसको आप अगर आप जीरो जीरो के रूप में लिखते हैं तो कितने जीरो यहाँ पर आपको लगाने पड़ेंगे, पाँच जीरो आपको लगाने पड़ेंगे। तो जहाँ पर भी पाँच जीरो हो उसको आप लोग सही करिएगा, तो ये तीसरे ऑप्शन को आप सही कर सकते हैं। यहाँ पर लास्ट वाले ऑप्शन में आप मत जाइएगा, यहाँ पर दस की पावर सिक्स है लेकिन यहाँ पर पॉइंट भी लगा हुआ है, जब पॉइंट आप हटाएंगे तो एक जो पावर है वो कम हो जाएगी, इसलिए सही ऑप्शन होगा तीसरा वाला ऑप्शन। तेरह नंबर क्वेश्चन है, रेटिना में मौजूद कौन सी कोशिकाएं चमकदार सामान्य प्रकाश के प्रति संवेदनशील होती हैं और रंग संवेदना प्रदान करती हैं? ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, प्रदीप्त कोशिकाएं, अंध कोशिकाएं, सालका या सालका आकार की कोशिकाएं, शंकु या शंकु आकार की कोशिकाएं। तो ये क्वेश्चन दो तीन एग्जाम में बार बार पूछा गया है। तो रेटिना में मौजूद जो चमकदार और सामान्य प्रकाश के प्रति संवेदनशील कोशिकाएं होती हैं उसे हम लोग कहते हैं शंकु कोशिका या फिर शंकु आकार की कोशिका, कौन सेल्स कहते हैं, कौन सेल्स, ठीक है। इंग्लिश से इस प्रकार से आप लोग याद कर सकते हैं। डी वाला ऑप्शन जो होगा वो सही ऑप्शन होगा।
चौदह नंबर क्वेश्चन है, यदि एक छिले हुए आलू में आयोडीन मिलाया जाए तो इसका रंग परिवर्तन कैसा हो जाएगा? ठीक है, ये क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है। बताइए, छिला हुआ आलू रखा गया है, उसके ऊपर अगर आप आयोडीन डाल देते हैं तो उस आलू का रंग कैसा हो जाएगा? इसका सही ऑप्शन होगा सी वाला ऑप्शन। ठीक है, काला रंग का हो जाएगा आलू। देखिए आयोडीन जो होता है, आयोडीन जब भी किसी के ऊपर डाला जाता है तो वो स्टार्च स्टार्च को चेक करता है। जहां पर भी स्टार्च होगा, अगर आप लोग आयोडीन डाल देंगे तो उसका रंग या तो काला हो जाएगा, या तो बैगनी हो जाएगा, या तो नीला हो जाएगा, मतलब हल्का काला कलर का होगा वो। तो स्टार्च को देखने के लिए आयोडीन जो है आलू के ऊपर डाला जाता है। तो आलू में तो स्टार्च होता ही है, जिसे हम लोग मंड कहते हैं। तो सही ऑप्शन होगा सी वाला ऑप्शन। यहाँ पर आप लोग इस प्रयोग को देखिए, यहाँ पर आयोडीन रखा गया है और यहाँ पर कोई स्टार्च का सोल्यूशन रखा गया। जब आयोडीन को इसके सोल्यूशन में डाला जाता है तो इसका रंग जो होता है, अभी देखिए आपको सफ़ेद रंग का दिख रहा है, लेकिन जब भी आयोडीन पड़ेगा तो ये तो काला कलर का हो जाएगा, या नीला कलर का या बैगनी कलर का हो जाएगा। तो इसका मतलब ये है, अगर आयोडीन आप इसमें डाल दिए, अगर ये काला पड़ गया तो ये जो सोल्यूशन है इसकी पुष्टि हो जाएगी कि ये क्या है, ये आयो वो स्टार्च का सोल्यूशन है। ठीक है, इस प्रकार से इस विधि का प्रयोग किया जाता है स्टार्च को चेक करने के लिए। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, एसिटिक अम्ल का आई यू पी ए सी नाम आपको बताना है। बताइए, सबसे पहले आपको एसिटिक अम्ल का फार्मूला याद होना चाहिए, C H three C double O H. तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कार्बोक्सिलिक ग्रुप है, तो यहाँ पर लास्ट में तो ओइक लगना है, तो ओइक तो चारों ऑप्शन में लगा हुआ है, लेकिन आप, आप अब आप लोग यहाँ पर कार्बन को चेक करिए, कार्बन कितने हैं, एक कार्बन है, दो कार्बन है। तो एक कार्बन होता है तो मेथ बनता है, दो कार्बन होता है तो एथ बनता है। तो एथ वाले को आपको टिक करना है, यहाँ पर एथ लगा गया है और ओइक तो लगेगा ही। इसे हम लोग सिरका कहते हैं, इस सिरका का फार्मूला है एसिटिक अम्ल सिरके में होता है। तो सही ऑप्शन होगा इसका बी वाला ऑप्शन। ठीक है, जहां पर भी आपको एक सी नजर आए तो वहां पर आप मेथ को सही करिए, जहां पर आपको दो सी नजर आए, कार्बन नजर आए तो वहां पर आप एथ को सही करेंगे। तीन कार्बन में आपको प्रोब सही करना होगा और चार कार्बन में आपको ब्यूट सही करना होगा। तो इस प्रकार से आप थोड़ा से स्मार्ट तरीके से, अगर आपको फार्मूला याद भी नहीं है तब भी आप इसको चेक करके एथ सही कर सकते थे। सही ऑप्शन इसका बी वाला ऑप्शन है। सोलह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी प्रजातियों की संख्या को बनाए रखने के लिए और उनकी विलुप्तता को रोकने के लिए आवश्यक होता है? देखिए जनरेशन को आप आगे बढ़ाने के लिए क्या करते हैं, प्रजनन करते हैं। ठीक है, प्रजनन मतलब रिप्रोडक्शन करते हैं। तो सही ऑप्शन होगा इसका ए वाला ऑप्शन। अगर आपको अपनी प्राणी को आगे बढ़ाना है तो प्रजनन करना पड़ेगा। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, आप उस जीव को किस जगत में रखेंगे जो एक कोशिकी हैं और यूकैरियोटिक और सुकेंद्रिक प्रकाश संश्लेषक है? ये चार ऑप्शन आपको दिए गए। इसी प्रकार का क्वेश्चन मैंने आपको पिछले वाले सेट में कराया था, वहां पर आपसे प्रोकैरियोटिक पूछा था और न्यूक्लियस जो होता है वो स्थायी नहीं होता है, ये इस प्रकार से क्वेश्चन आया था, तो उसका सही ऑप्शन मोनेरा था। लेकिन अभी जो है आपसे यूकैरियोटिक कोशिका पूछी है तो इसका सही ऑप्शन होगा प्रोटिस्टा, और एक प्रकार का ये प्रकाश संश्लेषक भी है, मतलब स्वयं खाना बनाता है। तो प्रोटिस्टा का एक उदाहरण आपको याद रखना है, युगलिना।
ठीक है, युगलिना को आप लोग याद रखिएगा, ये क्वेश्चन जो है आपसे अलग प्रकार से पूछा जाता है। आपसे पूछा जाता है ऐसे जीव का आप नाम बताइए जो पादप और जंतु के बीच की कड़ी है, तो उसका नाम है युगलिना। अब युगलिना कैसे कड़ी है? देखिए, जब इसे सूर्य का प्रकाश मिलता है तो ये खाना बना लेता है, प्रकाश संश्लेषक के रूप में कार्य करता है, मतलब स्वपोषी हो जाता है, अपना खाना स्वयं बनाता है जब इसे सूर्य का प्रकाश मिल जाता है। लेकिन जैसे ही सूर्य का प्रकाश चला जाता है तो ये परपोषी हो जाता है। जैसे कि जंतु हो गए आपके, ये जंतु जितने भी सारे आपके हैं वो परपोषी हैं, और पेड़ पौधे आपके स्वपोषी होते हैं, स्वयं खाना बनाते हैं। तो युगलिना जो हो गया ये पादप और जंतु के बीच की कड़ी है, ये खाना भी बनाता है, स्वपोषी भी है और परपोषी भी है। यह प्रोटिस्टा का जो है एक अच्छा उदाहरण है, याद रखिएगा। ठीक है, तो सही ऑप्शन इसका तीसरा ऑप्शन है। अठारह नंबर क्वेश्चन है, किसके जमाव के कारण दृढ़ ऊतक की कोशिका भित्ति मोटी हो जाती है? चार ऑप्शन है, इन चारों ऑप्शन को देखिए। सही ऑप्शन होगा लिग्निन। लिग्निन के जमाव के कारण जो दृढ़ ऊतक होता है उनकी कोशिकाएं मोटी हो जाती हैं, ये आपको याद करके चलना होगा। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, पौधे का कौन सा हिस्सा गैसों के आदान प्रदान में सहयोग करता है? ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, बढ़िया क्वेश्चन है, काफी कम लोग इसे सही कर पाएंगे। तना, जड़, कलियां, पत्तियां, ये चार ऑप्शन आपके पास हैं। इसका सही ऑप्शन होगा पत्तियां। देखिए पत्तियां कैसे गैसों का आदान प्रदान करती हैं। आपने पत्तियों की निचली सतह पर देखा होगा कि छोटे छोटे रंध्र होते हैं, रंध्र मतलब कि छिद्र होते हैं। उन छिद्रों से क्या करती हैं पत्तियां, वातावरण से कार्बन डाइऑक्साइड गैस लेती हैं। जब कार्बन डाइऑक्साइड गैस लेंगी और प्रकाश संश्लेषण क्रिया से खाना बनाएंगी, उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड लेने के बाद उन रंध्रों के द्वारा, उन छिद्रों के द्वारा ये ऑक्सीजन भी निकालते हैं जो हम लोग ग्रहण करते हैं। तो पत्तियां ही होती हैं पौधे का वह भाग होती हैं जो गैसों का आदान प्रदान करती हैं, कार्बन डाइऑक्साइड लेती हैं, ऑक्सीजन छोड़ती हैं, क्योंकि पत्तियां ही खाना बनाती हैं। तो सही ऑप्शन होगा इसका चौथा वाला। बीस नंबर क्वेश्चन है, दो वस्तुओं के बीच की दूरी यदि दो गुना कर दी जाए तो इन दोनों के बीच के बल पर क्या प्रभाव पड़ेगा? अच्छा क्वेश्चन है, एक बार आप लोग इसके फार्मूले के तहत इसे रख करके देखेंगे तभी आप इसे सही कर पाएंगे। देखिए एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछता है कि गुरुत्वीय बल और गुरुत्वाकर्षण बल क्या होता है, इसको आप लोग थोड़ा ध्यान करिएगा। देखिए जब दो पिंडों के बीच में बल लगता है, दो पिंड कोई भी पिंड हो सकते हैं, तो वहां पर गुरुत्वाकर्षण बल लगेगा। ठीक है, अगर इन दोनों पिंडों में एक पिंड पृथ्वी है तो इससे हम लोग दोनों पिंडों में जब बल लगेगा और एक पिंड पृथ्वी है तो इसके बीच का जो बल होगा उसे हम लोग कहेंगे गुरुत्वीय बल। लेकिन अगर पृथ्वी नहीं है इन दोनों पिंडों में, कोई भी पिंड पृथ्वी नहीं है, तो उसे हम लोग कहेंगे गुरुत्वाकर्षण बल। ठीक है, इन दोनों पे आपको डिफरेंस मालूम चल गया, गुरुत्वीय बल क्या होता है और गुरुत्वाकर्षण बल क्या होता है। अब हम लोग गुरुत्वीय बल का फार्मूला यहाँ पर यूज करेंगे। एफ बराबर होता है जी M one M two upon R square, ठीक है। तो एम वन और एम टू वो दोनों पिंड हैं। अगर गुरुत्वीय बल की बात किया तो इसमें एक पृथ्वी होगी, आर जो होता है उन दोनों के बीच की दूरी होती है। अब यहाँ पर कह रहा है दोनों वस्तुओं के बीच की दूरी को दो गुना कर दिया जाए। अगर हम दूरी को दो गुना करेंगे तो ये चार गुना स्क्वायर से बढ़ेगी, मतलब चार गुना से, और इनके बल पर क्या प्रभाव पड़ेगा? देखिए यहाँ पर रिवर्स संबंध है, फोर्स का आर के साथ में रिवर्स संबंध है। अगर हम इसे दो गुना करेंगे तो चार गुना कम हो जाएगी क्या आपका गुरुत्वीय बल। तो गुरुत्वीय बल चार के गुणन से कम होगा। कौन सा ऑप्शन सही होगा? ये लास्ट वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, दस न्यूटन का एक बल लगाने पर एक वस्तु पाँच मीटर विस्थापित हो जाती है, तो किया गया कार्य आपको बताना है। देखिए railway group D exam में सरल क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं और कठिन क्वेश्चन आपको, जैसे कि बीस क्वेश्चन आपके साइंस के पूछे गए तो पंद्रह आपसे सरल ही पूछेगा, पांच कठिन पूछेगा। तो सरल की ओर आपको फोकस करके चलना है। कठिन तो आपको दो तीन बार प्रैक्टिस कर लेंगे तो आपको आ जाएंगे, लेकिन अगर आप सरल की प्रैक्टिस नहीं भी करके जाएंगे, आपने एक बार भी देख लिया तो आपको एग्जाम में याद आ जाएगा। इसलिए मैं आपको पिछले साल के पेपर करा रहा हूँ। यहाँ पर आपको वर्क निकालना है। वर्क बराबर होता है एफ इंटू एस, ठीक है। एफ क्या है? फोर्स है, तो यहाँ पर दस न्यूटन का फोर्स है, विस्थापन पाँच का हो रहा है, तो पचास जूल। कार्य हमेशा जूल में होता है, तो आप यूनिट से पहचान जाइए कौन सा ऑप्शन हो सकता है। पास्कल लिखा गया जो कि दाब का मात्रक होता है, न्यूटन बल का होता है, मीटर क्या होता है, लंबाई का होता है। तो आप नहीं भी निकालेंगे, आपको फार्मूला नहीं भी याद है, तो आप यहाँ पर से यूनिट दे करके ऑप्शन को सही कर सकते हैं। दूसरा वाला ऑप्शन सही ऑप्शन है। बाईस नंबर क्वेश्चन है, किसी पिंड के स्थिर से गति की अवस्था में परिवर्तन का विरोध करने की प्रवृत्ति क्या कहलाती है? ऐसा ही क्वेश्चन पिछले सेट में आया था, लेकिन थोड़ा घुमा करके पूछा गया था। तो मैंने आपको बताया था अगर कोई पिंड स्थिर है तो स्थिर रहना चाहता है, अगर कोई पिंड गतिमान है तो वह गतिमान ही रहना चाहता है जब तक कोई आप उसमें बाह्य फोर्स नहीं लगाएंगे। जैसे कि कोई पिंड है, आप इधर से टक्कर मार रहे हैं, जब तक आपका बल ज़्यादा नहीं होगा इस पिंड के प्रतिक्रिया बल से तो आप इसे हिला नहीं सकते हैं। आप दीवार में कितना ही मारिए तेजी से, लेकिन दीवार आपके हाथ से टूटेगी नहीं जब तक आप जे सी बी नहीं लेकर के आएंगे। तो उससे फोर्स ज़्यादा लगेगा तो दीवार टूट जाएगी। वैसे ही होता है पिंड के ऊपर, पिंड जो है वो स्थिर रहना चाहता है, अगर गतिमान है तो गतिमान ही रहना चाहता है, कोई बाह्य फोर्स अगर आप नहीं लगा रहे हैं तो उसकी ये प्रवृत्ति क्या कहलाती है? जड़त्व कहलाती है, इनर्शिया कहलाती है। सही ऑप्शन होगा दूसरा वाला ऑप्शन। तेईस नंबर क्वेश्चन है, कोशिका में प्रोटीन बनाने के लिए आवश्यक सूचना सूत्र क्या है? सूचना सूत्र क्या है? ठीक है, चार ऑप्शन है, अच्छे से पढ़िए। देखिए प्रोटीन के लिए जरूरी क्या होता है?
कोशिकीय R N A ribonucleic acid जरूरी होता है कोशिका में प्रोटीन बनाने के लिए। आर एन ए का काम क्या होता है? प्रोटीन संश्लेषण का काम होता है। सही ऑप्शन होगा इसका लास्ट वाला ऑप्शन। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु प्रकृति में मुक्त रूप से पाई जाती है? चार ऑप्शन आपके पास है, सोना, प्लेटिनम, तांबा, प्लेटिनम, सोना। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आंसर रेलवे ने हटा दिया है, इसमें से कोई भी ऑप्शन सही नहीं किया गया। सबको एक नंबर दिया जाएगा, जिसने कोई भी ऑप्शन टिक किया है सबको एक नंबर मिलेगा। इस प्रश्न में रेलवे से गलती ये हो गई कि यहाँ पर कौन सी धातु अधिकतर प्रकृति में मुक्त रूप से पाई जाती है, तो अधिकतर अगर लगा देता तो इसमें पहला वाला ऑप्शन सही ऑप्शन हो जाता। लेकिन सोना भी आप जानते हैं, सोना भी अयस्क रूप में पाया जाता है, संयुक्त अवस्था में पाया जाता है, ये हमेशा सोना आपको मुक्त अवस्था में नहीं पाया जाता है। तो अधिकतर की बात करेंगे तो सोना अधिकतर आपका मुक्त अवस्था में पाया जाता है, लेकिन कभी कभी ये अयस्क रूप में पाया जाता है। अगर यहाँ पर थोड़ा इसका प्रयोग करता और इस ऑप्शन में अगर ये तांबा नहीं रखता, क्योंकि तांबा भी कभी कभी मुक्त अवस्था में मिल जाता है, इसलिए तांबा भी मुक्त अवस्था की धातु मानी जाती है। लेकिन उत्कृष्ट धातुओं की बात करेंगे तो सोना, चांदी, प्लेटिनम, मरकरी एच जी और बिस्मथ, इस प्रकार से जो ऑप्शन आपको मिले वो मुक्त अवस्था से पाए जाते हैं। लेकिन रेलवे ने इसमें गलतियां दो कर दी, इसलिए क्वेश्चन को हटाना पड़ा। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है। तो सबसे छोटी हड्डी कहां पर पाई जाती है? कान में पाई जाती है, और नाम क्या है इसका? स्टेप अस्थि, इसे स्टेप्स भी कहते हैं। सही ऑप्शन कौन सा ऑप्शन होगा? ए वाला ऑप्शन। पिछले वाले सेट में आपसे मांसपेशी पूछी थी, तो मांसपेशी भी आपके कान में सबसे छोटी होती है। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, द्रव्यमान संख्या सत्तर के साथ डिकम्पोजिव जिंक आयन में न्यूट्रॉन की कुल संख्या आपको बतानी है। देखिए मैंने आपको बताया ना, कम से कम आपको तीस से पैंतीस तक परमाणु क्रमांक याद करके चलने हैं, कैसे भी आप याद करिए उन्हें, ट्रिक के माध्यम से याद करिए या फिर आप लगातार प्रैक्टिस कर लेंगे तो आपको याद हो जाएंगे। और पैंतीस तक आपको कम से कम द्रव्यमान संख्या भी याद करके चलनी है, अगर आप रेलवे ग्रुप डी में दो तीन नंबर ज़्यादा बढ़ाना चाहते हैं अपने तो। ठीक है, तो यहाँ पर आपसे जिंक की बात की है, तो जिंक का परमाणु क्रमांक होता है तीस और इसने कहा कि द्रव्यमान संख्या उसकी सत्तर है, तो द्रव्यमान संख्या से अगर हम परमाणु क्रमांक को घटा देते हैं तो सत्तर में से तीस जाएगा तो चालीस बचेगा। जो चालीस होता है वो न्यूट्रॉनों की कुल संख्या होती है। ठीक है, तो ये आपको याद रहेगा, तीस होता है उसका परमाणु क्रमांक, ये आपको याद करना पड़ेगा। देखिए दिया नहीं हुआ है, इसने सिर्फ दिया है आपको सत्तर, जब आपको तीस याद होगा तभी तो आप चालीस निकाल पाएंगे, तो पहला वाला ऑप्शन इसका सही ऑप्शन हो जाएगा।
ठीक है, तो थोड़ा आप लोग प्रैक्टिस करिए और समझने का प्रयास करिए रेलवे किस प्रकार से क्वेश्चन पूछता है और आपको तैयारी किस दिशा में करनी है। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, प्रोस्टेट ग्रंथि किसके नीचे स्थित होती है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, बताइए। देखिए प्रोस्टेट ग्रंथि जो होती है ये पुरुषों में होती है और ये मूत्राशय के नीचे होती है। पेट में आप मूत्राशय के नीचे बिल्कुल सही है ग्रंथि होती है। इसका काम क्या होता है? स्पर्म को बनाना इसका काम होता है और स्पर्म का पोषण करने का काम भी किसका होता है? प्रोस्टेट ग्रंथि का होता है। तो एक प्रकार की ये जनन ग्रंथि है। सही ऑप्शन होगा इसका पहला वाला ऑप्शन। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर देखिए एक रिएक्शन दी गई है, कैल्शियम कार्बोनेट को इस प्रकार से गर्म करके तोड़ा गया है। ये गर्म का निशान होता है, हीटिंग का निशान होता है। तो ये अभिक्रिया जो है वो किस प्रकार की अभिक्रिया है? संयोजन अपक्रिया है, द्विविस्थापन अपक्रिया है, अपघटन है, विस्थापन है। ठीक है, बताइए। देखिए संयोजन तो हो नहीं सकता क्योंकि किसी चीज़ का संयोग नहीं हो रहा है। जैसे कि यहाँ पर देखिए, अगर हम यहाँ पर नाइट्रोजन और हाइड्रोजन को जोड़ें तो यहाँ पर एन एच थ्री बनता है, तो यहाँ पर संयोजन हो रहा है, तो ये संयोजन तो हो नहीं रहा है। यहाँ पर हो रहा है अपघटन। अपघटन मतलब कि देखिए कैल्शियम कार्बोनेट को गर्म कर रहे हैं तो टूट जा रहा है, इन दोनों पार्टों में टूट गया, तो इसका अपघटन हो रहा है। विस्थापन मतलब होता है किसी की जगह पर कोई पदार्थ आ जाना, तो यहाँ पर सिर्फ टूट रहा है कोई पदार्थ उसके साथ में देखिए यहाँ पर रिएक्शन में अगर दो पार्ट होते हैं तो यहाँ पर द्विविस्थापन या फिर एक विस्थापन हो सकता था, लेकिन अब सिंपल सा एक ही कंपाउंड है तो वो तो टूटेगा ही, तो अपघटन हुआ है इसका। सही ऑप्शन होगा तीसरा वाला ऑप्शन। उनतीस नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर देखिए आपको दिया गया है, ये क्वेश्चन मैंने आपसे पिछले वीडियो में पूछा था। चूंकि ध्वनि तरंग एक विक्षोभ है जो माध्यम में मौजूद आसपास के कणों को गतिमान करके संचारित करती है, उन्हें किस तरंग श्रेणी में वर्गीकृत किया जाता है? देखिए तरंगे दो प्रकार की होती हैं, एक आपकी यांत्रिक तरंगें होती हैं, एक आपकी अयांत्रिक तरंगें होती हैं। तो यांत्रिक तरंगों को माध्यम की आवश्यकता होती है, तो यहाँ पर माध्यम की आवश्यकता तो इसमें पड़ रही है ध्वनि तरंग को, तो सही ऑप्शन आप किसे कर देंगे? यांत्रिक तरंग को। अब यांत्रिक तरंग भी दो प्रकार की होती है, एक आपकी अनुप्रस्थ होती है, एक आपकी अनुदैर्ध्य होती है। तो ध्वनि तरंग जो होती है यांत्रिक तरंगों में अनुदैर्ध्य तरंग के रूप में आती है, लॉन्गिट्यूडनल वेव आती है, ये भी आपको याद करके चलना है। ठीक है, तो सही ऑप्शन इसका सी वाला ऑप्शन होगा। आज का तीस नंबर क्वेश्चन होगा, आज का लास्ट क्वेश्चन है, ये भी क्वेश्चन मैंने आपसे पिछले वीडियो में पूछा था। जी की माप एस आई इकाई वही है जो इसकी इकाई है, तो जी मतलब कि आपका यहाँ पर गुरुत्वीय त्वरण दिया गया है, और त्वरण कोई भी हो उसकी यूनिट होती है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ठीक है, कोई भी आपका त्वरण हो, चाहे गुरुत्वीय त्वरण हो चाहे सिंपल त्वरण हो, तो उसकी यूनिट यही होती है। अब आपको ये देखना है इसमें से किसका सेम इकाई होगी, तो जी भी एक त्वरण है और त्वरण भी जो होता है एक प्रकार की त्वरण की दोनों ही इकाइयाँ होती हैं, गुरुत्वीय त्वरण की भी और जी की भी। ठीक है, तो यहाँ पर आप सही किसे करेंगे? लास्ट वाले ऑप्शन में करेंगे। तो यहाँ तक हमारे तीस क्वेश्चन कंप्लीट हो जाते हैं। ये हमने आपको पिछले साल के रेलवे के पेपर के साइंस के क्वेश्चन कराए जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए very very most important question है।
और ये हमारा छठवां पार्ट है। इसके पहले हमने आपको तीन सीरीजें पहले कराई थी, इसके भी बाद सीरीज बंद हो गई थी और फिर से सीरीज आपके लिए स्टार्ट किया शाम के चार बजे। तो आप लोग लगातार सीरीज को देखिए, अगर आपको पसंद आ रही है तो आप लोग कंटिन्यू रखने के लिए कहिए, हम लगातार आपको सीरीज कराएंगे। और किसी प्रश्न में आपको डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक अवश्य किया करिए, लाइक आप लोग कम करते हैं। और अगर आपको शेयर करना तो आप शेयर कर सकते हैं। लास्ट में आपके लिए दो क्वेश्चन आपके लिए छोड़े जा रहे हैं, उस पर आप लोग ध्यान दीजिएगा। चलिए आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को आपको करके लाना है। अदिश राशियों में क्या होता है? केवल परिमाण, दिशा, या तो दिशा या परिमाण, या फिर पर, परिमाण या फिर दिशा, दोनों। ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, इसको आप लोग प्रयास करिएगा। आज का हमारा पहला क्वेश्चन होगा ये। इसके ऑप्शनों को देख लीजिए और सही ऑप्शन आप लोग टिक करिएगा। आज का दूसरा क्वेश्चन है, इसको भी आपको करने का प्रयास करना है। सुक्रोज प्राकृतिक रूप से किसमें पाया जाता है? गन्ना, मक्का, चावल, गेहूं। ठीक है, तो ये दोनों क्वेश्चन आपको करने नहीं आएगा तो जैसे मैं आपको लगातार पिछले वीडियो के दोनों क्वेश्चन को इस वीडियो में शामिल कर लेता हूं, वैसे आपको सातवें पार्ट में ये दोनों क्वेश्चन के आंसर आपको देखने को मिलेंगे। पीडीएफ आपको धीरे धीरे करके telegram channel पर सारी पीडीएफ मिल जाएंगी, तो telegram channel को ज्वाइन कर लीजिएगा। वहां पर आपको telegram channel की या तो लगातार वीडियो भेज देंगे या तो फिर आपको दो दो तीन तीन दिन के अंतराल में आपको सारी पीडीएफ मिल जाएंगी, वहां पर से आप लोग ले लीजिएगा। ठीक है, आपने इन तीस क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन किए ये भी आप लोग बता सकते हैं। हमारी उम्मीद यही है कम से कम आपको पच्चीस करने हैं, हर सेट में आपको पच्चीस करने हैं, यही लक्ष्य लेकर मैं चलता हूँ। ठीक है, एग्जाम जब आपका नज़दीक आ जाएगा तो वहाँ पर हमसे कहेंगे कि आप इसमें से तीस में तीस सही करिए, लेकिन अभी आप लोग इसमें पच्चीस सही करने का प्रयास करिए। जो अच्छे स्टूडेंट हैं वो तीस कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि सारे क्वेश्चन कहीं से बनकर आए, आपने जो पढ़े हैं वही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। जो आपने हाई स्कूल इंटर में पढ़े हैं उससे ज़्यादा लेवल क्वेश्चन नहीं है। तो पच्चीस करने का प्रयास करिए, नहीं हो रहे हैं तो हमने इसके पहले भी Science स्पेशल के क्वेश्चन कराए हुए, उनतीस को उनतीस वीडियो हमारे पहले की पड़ी हुई है और ये हमने फिर से सीरीज आपके लिए स्टार्ट की है, तो उसको देख लेंगे आप, तो इसमें से ढेर सारे क्वेश्चन आपके लगने लगेंगे। क्योंकि रेलवे के क्वेश्चन लगभग साठ से सत्तर परसेंट क्वेश्चन जो होते हैं वो रिपीटेड क्वेश्चन होते हैं। तो पिछले एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन ही आपके नेक्स्ट एग्जाम में पूछे जाते हैं। ये आपने एनटीपीसी के एग्जाम देते समय देखा होगा कि कितने ढेर सारे क्वेश्चन पिछले एग्जाम के पूछे गए हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद।